फ्लोर मिलर्स बटा प्रोसेसर्स एवं व्यापारियों की जोरदार मांग के सहारे दिल्ली में आज शुरुआती कारोबार के दौरान उत्तर प्रदेश बटा राजस्थान के गेहूं का भाव पंद्रह रुपये की बढ़ोतरी के साथ तीन हजार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल की ऊंचाई पर पहुंच गए। गेहूं की कीमतों में आ रही तेजी के कई कारण। एक तो सरकार ने फिलहाल खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस के तहत अपने स्टॉक से गेहूं बेचने की संभावना से इनकार किया है, जिससे मिलर्स बटा प्रोसेसर्स को अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए खुली मंडियों पर निर्भर रहना पड़ रहा है, जबकि मंडियों में सीमित मात्रा में इसकी आवक हो रही है और दूसरे, त्योहारी सीजन की मांग भी पीक पर पहुंच गई है। दरअसल त्योहारी सीजन में आटा के साथ साथ मैदा और सूजी जैसे गेहूं उत्पादों की मांग तथा कीमत तेजी से बढ़ जाती है। केंद्रीय पूल में गेहूं का स्टॉक घटकर पिछले कई सालों के निचले स्तर पर आ गया है। सरकार ने भारत ब्रांड के आटा का दाम दो सौ पचहत्तर रुपये से बढ़ाकर तीन सौ रुपये प्रति 10 किलो निर्धारित कर दिया है और यह भी स्पष्ट किया है कि विदेशों से गेहूं के आयात पर सीमा शुल्क की दर को घटाने या समाप्त करने का कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। रबी सीजन के सबसे प्रमुख खाद्यान्न गेहूं की बिजाई का सीजन औपचारिक तौर पर आरंभ हो चुका है और बीज के लिए इसकी मांग बढ़ती जा रही है। इससे कीमतों में तेजी को बल मिल रहा। जल्दी ही लगनसरा एवं मांगलिक उत्सवों का सीजन शुरू होने वाला। कीमतों में आ रही तेजी को देखते से स्पष्ट संकेत मिलता है कि मंडियों में गेहूं की सीमित सप्लाई हो रही है। साथ ही गेहूं पर स्टॉक सीमा लागू है और सरकार का दावा है कि व्यापारियों ने सरकारी पोर्टल पर करीब 90 लाख टन गेहूं का स्टॉक घोषित किया है। सरकार को गेहूं की सप्लाई एवं उपलब्धता का कोई संकट नहीं दिख रहा है, जबकि वास्तविकता इससे भिन्न है। Bureau report, Market Times TV.